Principles of Systematics module 113, Cluster Sampling. Cluster sampling is a type of probability sampling. इस टेक्निक के अंदर हम क्या करते हैं, हम अपनी जो पॉपुलेशन है उसको डिवाइड करते हैं into various clusters, into various groups. अब जो स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग थी, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग के अंदर भी हमने अपनी पॉपुलेशन को डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर डिवाइड किया, डिफरेंट स्ट्रेटा के अंदर डिवाइड किया। जो स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग और Cluster Sampling के अंदर क्या डिफरेंस है? Cluster Sampling के अंदर हम जो क्लस्टर्स बनाते हैं, इस क्लस्टर के अंदर जितने भी इंडिविजुअल्स होते हैं वो एक जैसे होते हैं। ना सिर्फ ये आपस में एक जैसे होते हैं बल्कि ये दूसरे क्लस्टर से भी रिजेंबल कर रहे होते हैं। अब एक क्लस्टर्स के अंदर जो इंडिविजुअल्स हैं, ना सिर्फ उनकी एज एक जैसी होती है, उनका सेक्स एक जैसा होता है, बल्कि उनकी बाकी जो एट्रीब्यूट्स हैं वो भी एक जैसी होती हैं। इसी तरीके से अगर ये क्लस्टर प्लांट्स का है तो इसके अंदर जो प्लांट्स हैं एक ही स्पीशीज से ये बिलोंग करते हैं, ये प्लांट्स इनकी हाइट एक जैसी होती है और बाकी जो करैक्टर्स हैं वो भी एक जैसे होते हैं। अब Cluster Sampling का इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? फॉर एग्जाम्पल, हम एक रिसर्च कंडक्ट करना चाहते हैं, हम एक स्टडी करना चाहते हैं, हम ये मालूम करना चाहते हैं कि हमारे पास तीन डिफरेंट किस्म की मेडिसिन्स हैं और ये तीन डिफरेंट कंपनीज ने बनाई हैं, सब डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए है। तमाम जो कंपनीज हैं उनका क्लेम ये है कि हमारा प्रोडक्ट बेहतर है। हम ये कंपेयर करना चाहते हैं कि इन तीनों में से कौन सा जो प्रोडक्ट है वो बेहतर है। हम क्या करते हैं, हम तीन ग्रुप्स बनाते हैं ट्रीटमेंट के लिए, एक्सपेरिमेंट के लिए, और एक ग्रुप कंट्रोल के लिए बनाते हैं। टोटल हम 40 इंडिविजुअल्स सेलेक्ट करते हैं। ये जो 40 इंडिविजुअल्स हमने सेलेक्ट किए, ये तमाम इंडिविजुअल्स एक जैसे थे, इनकी एज एक जैसी था, इनका सेक्स एक जैसा था और इनकी बाकी जो फिजिक, बाकी जो कंडीशंस थी वो भी एक जैसी थी। इनको हमने चार ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर दिया। ग्रुप वन के अंदर भी टेन इंडिविजुअल्स थे जो कि एक जैसे हैं, ग्रुप टू के अंदर जो इंडिविजुअल्स हैं वो भी एक जैसे हैं, इसी तरीके से ग्रुप थ्री और ग्रुप फोर के इंडिविजुअल्स भी एक जैसे हैं। अब ये तमाम इंडिविजुअल्स ना सिर्फ आपस में एक जैसे हैं बल्कि दूसरे जो ग्रुप से, दूसरे क्लस्टर से भी रिजेंबल कर रहे होते हैं। अब एक ग्रुप ऐसा है जिसको हमने कोई मेडिसिन नहीं दी, ये जो ग्रुप है ये कंट्रोल ग्रुप कहलाएगा, जिसको हम कंपैरिजन के लिए यूज करेंगे। दूसरा जो ग्रुप है उसको हमने कंपनी वन की मेडिसिन खिलाई, तीसरा ग्रुप कंपनी टू की मेडिसिन खिलाई, फोर्थ ग्रुप को हमने कंपनी थ्री की मेडिसिन खिलाई। एक महीना उनको मेडिसिन खिलाने के बाद हमने उनका जो ग्लूकोज लेवल था उसको चेक किया और ये जो ग्लूकोज लेवल आया इसको जो कंट्रोल ग्रुप था जिसको हमने कोई ट्रीटमेंट नहीं दी उससे कंपेयर किया। फॉर एग्जांपल एक डायबिटिक पेशेंट का ग्रुप जो ग्रुप वन था उसके साथ हम कंपेयर करते हैं, डेफिनेटली उसको कोई ट्रीटमेंट नहीं दी तो उनका ग्लूकोज का लेवल हायर होना चाहिए। अब जिन ग्रुप्स को हमने मेडिसिन दी उनका ग्लूकोज का लेवल कम होना चाहिए। तो जिस कंपनी का प्रोडक्ट ज़्यादा बेहतर होगा वो जो मेडिसिन है वो ज़्यादा काम करेगी और वो ग्लूकोज के लेवल को नॉर्मल रेंज के ऊपर रखेगी। तो इस तरीके से हम कंपैरिजन से ये मालूम करना कर सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट ऐसा है जो बेहतर है जिसको हम फील्ड के अंदर रिकमेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो Cluster Sampling है उसकी इंपॉर्टेंस क्या हुई कि जब हम इस किस्म की स्टडी करते हैं ताकि बायसनेस ना आए, ताकि तमाम इंडिविजुअल्स आपस में एक जैसे हों, फिर हम अपना ट्रायल शुरू करें, उसके लिए Cluster Sampling का इस्तेमाल किया जाता है। क्लस्टर सैंपल जो होता है इसके अंदर तमाम एनिमल्स मुख्तलिफ हवाले से एक जैसे होते हैं, इनके एट्रीब्यूट्स एक जैसे होते हैं, लेकिन क्योंकि हर जो इंडिविजुअल है उसके जो जेनेटिक कंपोनेंट्स हैं वो डिफरेंट होते हैं, इस वजह से उनके अंदर माइनर वेरिएशंस हो सकती हैं। लेकिन ये जो माइनर वेरिएशंस होती हैं ये बियॉन्ड द एक्सपेरिमेंटर हैं, इनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। हमने अपनी पूरी कोशिश की कि जो क्लस्टर हमने बनाया उसके अंदर तमाम इंडिविजुअल्स, तमाम आइटम्स, तमाम एंटिटीज एक जैसी रहें और फिर हम अपना एक्सपेरिमेंट आगे प्रोसीड करें।